Hello everyone, welcome back to our YouTube channel learn fun class twelfth. मैं आपका मैथ्स एजुकेटर अक्षय अग्रवाल एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं। तो बच्चों आज की ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोनों टाइप के बच्चों के लिए, जो इस बार इलेवेंथ से ट्वेल्थ में आए हैं और जो इस बार ट्वेल्थ पास हो चुके हैं और अभी उनके जो CUET का एंट्रेंस एग्जाम है वो होने वाला है। तो उनके लिए बड़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है बच्चों, क्योंकि आज की इस वीडियो में टॉप टेन यूनिवर्सिटीज बताऊंगा जो CUET से आप उनमें पहुंच सकते हो। सबसे पहले जो बच्चे इलेवेंथ से ट्वेल्थ में आए उनको बता देता हूं, CUET का जो फुल फॉर्म होता है वो होता है कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट। अगर आप अपने क्लास ट्वेल्थ के बाद जो भी आपने अपना करियर ऑप्शन चुना है, लाइक किसी को अगर बी कॉम करना है, बीएससी करना है, बीए करना है या कोई भी बैचलर डिग्री आपको चाहिए, तो जितने भी टॉप इंस्टीट्यूट यानी कि जो सेंट्रल यूनिवर्सिटीज हैं उनके लिए कॉमन एंट्रेंस एग्जाम होता है। आपको अलग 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 यूनिवर्सिटीज में जाकर के एंट्रेंस नहीं देना होता, सिर्फ एक एंट्रेंस के थ्रू आप ये सारे के सारे जो सेंट्रल यूनिवर्सिटीज हैं इनके लिए आप अपीयर हो सकते हो, यानी कि इनके लिए आप एलिजिबल हो जाते हो। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम है बच्चों, इसको सभी लोगों को जो भी बच्चे इलेवेंथ से ट्वेल्थ में आए लिख करके रख लेना है, ये एंट्रेंस एग्जाम सबको देना है। अब मैं बात करता हूं कि ऐसी कौन-कौन सी टॉप टेन यूनिवर्सिटीज हैं जिनमें आप एडमिशन ले सकते हैं CUET के थ्रू। ठीक है, ऐसे तो उसमें देखा जाए तो बहुत सारी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज हैं, लेकिन टॉप टेन बताने जा रहा हूं ताकि आप लोग जब भी अपना कॉलेज चूज करें, जो बच्चे अभी इस बार CUET का पेपर देने वाले हैं तो वो थोड़ा सा इन कॉलेजेस पर अपना प्रेफरेंस दें, क्योंकि ये सबसे बेस्ट कॉलेजेस हैं आपके CUET के। तो सबसे पहले बच्चों अगर मैं दिल्ली यूनिवर्सिटी की बात करूं तो दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर बहुत सारे कॉलेजेस आते हैं, जिनमें से Shri Ram college of commerce की अगर मैं बात करूं, यहां पर छोटे से मैंने एक चीज मिस कर दिया, श्री राम आएगा यहां पर, ठीक है। चलिए, तो Shri Ram college of commerce ये कॉमर्स वाले बच्चों के लिए बहुत ही बेहतरीन इंस्टीट्यूट है, यहां से आप अपना बीकॉम कर सकते हैं। उसके बाद सेंट स्टीफन कॉलेज, यहां से आप अपने आर्ट्स के सब्जेक्ट में अगर आप आर्ट्स में कुछ करना चाहते हैं या फिर बीएससी वगैरह भी आप यहां से कर सकते हैं। द हिंदू कॉलेज, ये भी बहुत, अ, नंबर वन कॉलेजेस में से एक है दिल्ली यूनिवर्सिटी के। लेडी श्री राम कॉलेज, ये वुमेन्स कॉलेज है, तो यहाँ पर केवल और केवल जो गर्ल्स हैं वो इसमें अप्लाई जरूर से करिएगा, क्योंकि यहाँ पर आपके लिए स्पेशल पूरा का पूरा स्पेशल सीट्स आपके लिए ही है। उसके बाद हंसराज, हंसराज कॉलेज, तो ये हमारे यूनिवर्सिटीज ऑफ दिल्ली के अंडर में आने वाले ये हमारे टॉप कॉलेजेस हैं। तो ये सबसे पहले जो भी बच्चे यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली जाना चाह रहे हैं वो इन कॉलेज पर थोड़ा सा फोकस दे देना कि यहां पर आपको कॉलेज मिल जाए। ऑल्दो इनकी कट ऑफ काफी ज्यादा हाई रहती है, तो अगर क्लास ट्वेल्थ में आपके अच्छे परसेंटेज आए हैं तब तो आपको ये कॉलेज जरूर से भरना चाहिए, क्योंकि वहां पर जब परसेंटेज क्राइटेरिया भी इन्वॉल्व रहता है तो ये कॉलेज आपको इजीली मिल सकते हैं अगर आपने अच्छे परसेंटेज के साथ क्लास ट्वेल्थ अपनी कंप्लीट करी है। उसके बाद बात करते हैं जो अदर सेंट्रल यूनिवर्सिटीज है, जैसे कि सेकेंड नंबर पर आती है बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी, वाराणसी में है, बहुत ही अच्छी यूनिवर्सिटी है।
और उसके बाद आती है जामिया मिलिया इस्लामिया, ये यूनिवर्सिटी है आपकी जो कि न्यू दिल्ली में है। फिर then Tata Institute of Social Science, ये अगर किसी बच्चे का सोशल साइंस में काफी ज्यादा इंटरेस्ट है और वो उसमें रिसर्च करना चाहता है तो वो इस इंस्टीट्यूट को प्रेफर कर सकता है बच्चों। Tata Institute of Social Science ये मुंबई में आपका सिचुएटेड है। देवी अहिल्या विश्वविद्यालय इंदौर, अगर एमपी साइड से कोई बच्चा है तो इंदौर का ये कॉलेज चूज कर सकता है, अगर वो इंदौर में ही रहना चाहता है तो ये काफी अच्छी यूनिवर्सिटी, बहुत ही अच्छी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज में से एक है। उसके बाद अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, ये आपका अलीगढ़ में है। फिर यूनिवर्सिटी ऑफ हैदराबाद, अगर कोई बच्चे हमारे साउथ रीजन से हैं, ठीक है, मतलब कि तो उनके लिए यूनिवर्सिटी ऑफ हैदराबाद बहुत अच्छी एक ऑप्शन है। आप यहां पर अपना जरूर से देख सकते हैं, जो भी आपने कोर्स चूज किया है डिग्री के लिए उसको यहां से आप अपना कर सकते हैं, जो कि हैदराबाद में सिचुएटेड है। उसके बाद तेजपुर यूनिवर्सिटी, ये भी बहुत अच्छी यूनिवर्सिटी है बच्चों, ये आप देख सकते हैं एट्थ नंबर में आती है टॉप यूनिवर्सिटीज में। उसके बाद नाइन्थ पोजीशन पे आती है जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी दिल्ली, जेएनयू तो आप सभी ने सुना होगा, काफी टाइम से मीडिया में भी ये काफी ज्यादा पॉपुलर रहा है, तो बहुत ही अच्छी सेंट्रल यूनिवर्सिटी है जेएनयू, यहां से आप कर सकते हैं। उसके बाद लास्ट में आता है आपके पास डॉक्टर भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी दिल्ली, ये वाली यूनिवर्सिटी। तो ये कुछ बच्चों मैंने आपको कॉलेजेस और सेंट्रल यूनिवर्सिटीज के नाम बताए हैं, जो कि कुछ तो जैसे दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंडर में ही आते हैं, ठीक है। फिर अलग-अलग जगहों पर जैसे बनारस में बीएचयू, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी काफी बढ़िया है, तो इन यूनिवर्सिटीज को थोड़ा सा प्रेफरेंस जरूर से दीजिएगा, ये बहुत अच्छे हैं और इनसे आप अपना ग्रेजुएशन करके एक अच्छा करियर बिल्ड कर सकते हैं। तो इलेवेंथ से ट्वेल्थ वाला बच्चा भी अपने इसके लिए अपना कैलेंडर में डेट वेट डाल ले, चेक कर ले कि कब फॉर्म वगैरह आते हैं, ताकि ये फॉर्म बिल्कुल भी मिस ना हो। हालांकि ये फॉर्म आपके आएंगे 2024 में, जो बच्चे आपका इलेवेंथ से ट्वेल्थ में आए हैं, और जो बच्चे इस बार CUET देने वाले हैं तो आपको तो मालूम है कि I think three to four days में आपके एग्जाम शुरू भी हो रहे हैं, है ना। तो अलग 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 एंट्रेंस एग्जाम शुरू भी हो रहे हैं, तो आप लोग देना स्टार्ट कर ही चुके हैं। तो ये थोड़ा सा इसको ध्यान से दिमाग में रख करके तैयारी करनी है। इसके अलावा अगर आप हमारे बैचेस ज्वाइन करना चाहते हैं तो नीचे पर एक नंबर चल रहा है, ठीक है, जिसमें हम आपको, अ, CUET की तैयारी भी करवा रहे हैं, प्लस आपको क्लास ट्वेल्थ भी कंप्लीट करवा रहे हैं। तो अगर आप हमारे साथ तैयारी करना चाहते हैं तो नीचे दिए गए नंबर पर कॉल करें, इससे आपको कोर्स के बारे में पूरी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी और आप हमसे जुड़ करके अपनी रेगुलर पढ़ाई कर सकते हैं। तो चलिए बच्चों, आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई हो। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much to everyone.